हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल herbal Gyaan पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको लहसुन खाने के फ़ायदे बताने जा रहे हैं। फ्रेंड्स, लहसुन का इस्तेमाल हम खाने को स्वादिष्ट बनाने के लिए करते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि अगर आप सुबह खाली पेट लहसुन का सेवन करते हैं तो इससे आपकी सेहत में कई गुना सुधार आ जाता है। दोस्तों, आयुर्वेद में लहसुन के लिए कहा जाता है कि इसके सेवन से आप जवान बने रहते हैं, निरोगी बने रहते हैं, बहुत सारी बीमारियों से बचे रहते हैं। फ्रेंड्स, लहसुन में भरपूर मात्रा में protein, carbohydrate, fat, vitamin C, vitamin A, vitamin B के साथ मैग्नीशियम, कैल्शियम, जिंक और सेलेनियम पाया जाता है। इसके अलावा इसमें एंटी कैंसर गुण मौजूद होते हैं। इम्यूनिटी को तेज करने की क्षमता के साथ ये हार्ट को भी मजबूत बनाता है। तो फ्रेंड्स, अब जानते हैं कि इसका सेवन करने से आपको क्या-क्या फ़ायदा होता है और आपको इसका सेवन कैसे करना चाहिए। लहसुन का सेवन करने से आपका हृदय स्वस्थ रहता है। दो से तीन कच्ची लहसुन की कली का सेवन करते हैं तो इससे आपका हार्ट हेल्दी रहता है, आपके शरीर से खराब कोलेस्ट्रॉल बाहर निकल जाते हैं, आपको हृदय से जुड़ी हुई कोई बीमारी नहीं रहती है। फ्रेंड्स, अगर आप अपने हृदय को स्वस्थ रखना चाहते हैं तो आपको लहसुन का सेवन जरूर करना चाहिए। अगर आपको पेट से जुड़ी हुई कोई भी समस्या है, पेट में इन्फेक्शन वगैरह है या आंतों से जुड़ी हुई कोई भी बीमारी है छोटी-मोटी, तो इसे भी ठीक करने के लिए आपको लहसुन का सेवन करना चाहिए। इसके अलावा अगर आप प्रतिदिन लहसुन का सेवन करते हैं तो इससे आपको पेट से जुड़ी हुई कोई भी बीमारी नहीं होगी, आपका आंत स्वस्थ रहेगा, आपको लीवर से जुड़ी हुई कोई भी बीमारी नहीं होगी। लहसुन का सेवन करने से आपको गैस की समस्या नहीं होती है, एसिडिटी वगैरह की समस्या आपको नहीं होती है। दोस्तों, लहसुन का सेवन करने से आपको दांत दर्द में काफ़ी आराम मिलता है। अगर आपके दांत में दर्द है तो ऐसे में आपको लहसुन की कली का सेवन करना चाहिए, इससे आपको काफ़ी आराम मिलेगा। अगर आप अपने ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करना चाहते हैं तो ऐसे में भी आपको लहसुन का सेवन जरूर करना चाहिए। लहसुन का सेवन करने से आपका डायबिटीज़ कंट्रोल में रहता है। इसके अलावा अगर आपको डायबिटीज़ नहीं भी है तब भी आपको लहसुन का सेवन करना चाहिए, इससे आपको डायबिटीज़ होने का खतरा नहीं रहता है। दोस्तों, लहसुन का सेवन करने से आपकी इम्यूनिटी मजबूत होती है। अगर आप प्रतिदिन एक से दो लहसुन की कली का सेवन करते हैं तो इससे आपकी इम्यूनिटी मजबूत होती है, आपके शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है, आप बार-बार बीमार पड़ने से बचते हैं। दोस्तों, इसके अलावा अगर आपको हाई ब्लड प्रेशर की समस्या है तो ऐसे में भी आपको लहसुन का सेवन करना चाहिए, आपको इसमें काफ़ी आराम मिलता है। अगर आपका ब्लड प्रेशर काफ़ी हाई है तो ऐसे में आपको लहसुन का सेवन करना चाहिए, आपको काफ़ी आराम मिलेगा। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि आपको कभी भी कैंसर जैसी खतरनाक बीमारी ना हो तब भी आपको लहसुन का सेवन करना चाहिए। अगर आप प्रतिदिन एक से दो लहसुन की कली का सेवन करते हैं तो इससे आपको कैंसर जैसी खतरनाक बीमारी नहीं होती है। दोस्तों, लहसुन का सेवन करने से आपका जो ब्लड है वो शुद्ध होता है, आपके ब्लड में जितनी भी गंदगी होती है वो पूरी तरह से खत्म हो जाती है। फ्रेंड्स, लहसुन का सेवन करने से आपकी स्किन भी हेल्दी रहती है, आपको पिंपल्स वगैरह नहीं होते हैं। लहसुन आपकी स्किन के लिए भी बहुत अच्छा होता है। तो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं कि आपको लहसुन का सेवन कैसे करना चाहिए। आप सुबह उठकर दो से तीन कच्ची लहसुन की कली खा सकते हैं।
आप चाहें तो इसे भून कर खा सकते हैं। अगर आपको इसकी तासीर कुछ ज़्यादा ही गर्म लग रही है तो आप इसे सोने से पहले पानी में भिगो दीजिए रात भर के लिए। सुबह इसको चबा चबा कर खा लीजिए। इस तरीके से भी आप लहसुन का सेवन कर सकते हैं। इसके अलावा आप गुनगुने पानी के साथ भी लहसुन का सेवन कर सकते हैं। आप लहसुन को निगल जाइए और इसके ऊपर आप एक गिलास गुनगुना पानी पी लीजिए। आप इस तरह से भी लहसुन का सेवन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप ऐसे ही हेल्पफुल वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल herbal Gyaan को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।